महबबत में पढ़ने वाले लोग क्या कुछ नहीं करते एक दूसरे को रूटते मनाते हैं, मिस्ट कॉल से प्यार का इजहार करते हैं, दिन रात जानू बाबू शोना करते रहते हैं, लेकिन कोई ही होता है जो सच्चा प्रेमी होता है। शाजहा का नाम तो आपने सुना होगा, जिन्होंने अपने प्यार अपनी बेगम के लिए ताज महल बनवा दिया। ऐसे ही प्रेमी है भागलपूर के डॉक्टर नजर आलम जो बाच्छा तो नहीं, लेकिन इनकी मुहबत शाजहा से कम भी नहीं। बिहार के भागलपूर निवासी, डॉक्टर नजर आलम ने अपनी बेगम खुस्न बानों की याद में मकबरा बनवाया है, जो बिल्कुल ताज महल जैसा है। यह दोनों के प्यार की निशानी है, इसे लोग भागलपूरी ताज महल के नाम से भी जानते हैं। आएए इसकी पूरी कहानी दोनों की बेटी साबरा से सुनते हैं। मतलब कनवलजन आया, और उसके बाद इनका दिहान दो गया, तो मम्मी कुछदी 2013 में हज पे गई थी, तो हज में मम्मी पापा साथ ही जह थे, उनके बाद इन लोग काई था कि हमनों में से कोई भी होगा, तो उनका जो है यहीं पर अस्थल बनेगा। इस मकबरे में मदरसा भी बनवाया गया है, ताकि बच्चे पढ़ाई कर सकें। इसे बनवाने में करीब 30,000,000 रुपए खर्च हुए हैं। यह साल 2016 में बनना शुरू हुआ और 2017 में पूरा तयार हो गया। आसपास की इलाके की लोग इसे देखने आते हैं और इसकी खूपसूर्थी में खो जाते हैं। इस मकबरे के ज़रीर डॉक्टर नजरालम और हुस्नमानों का प्यार कई पीडियों तक याद रखा जाएगा। इस सरकार कर नजर होना चाहिए कि इसको बिख्षित करना चाहिए तो गौरब बली बात है कि हमारे वाड में ताज महल है। हमरे चचा थे डॉक्टर नजीट चाची थी उनके याद में भी बनाया गया है। हो और चचा जी जो है। ऑपने पतनी का बनाया है फिर चचा जी का इनके लड़के लोग बनाय है। यह दुर दूर के पहुस्टे हैं। प्यार की निसानी को कितना नाम मिले? हाफी सोशयार पुरी का एक फेमस शेर है महबत करने वाले कम नहोंगे तेरी महफिल में लेकिन हम नहोंगे चलते चलते आशिकों के लिए भी एक शेर आशिक पहले भी हुए हैं बाद में भी हुए लेकिन शाजहां और डॉक्टर नजरालम जैसे आशिक फिर नहीं होंगे लोकलेटीन के लिए भागलपूर से सत्यम कुमार की रिपोर्ट लोकलेटीन के ऐसे ही रोचक वीडियो देखने के लिए क्लिक करें लोकलेटीन की प्लेलिस्ट पर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है